महज पाँच साल में इस सड़क की हालत खस्ताहाल है और ग्रामीण इस सड़क से परेशान हैं।
रोड की हालत ऐसी है, गड्ढे, रोड कम है, गड्ढे ज़्यादा है।
इस सड़क में दुर्घटना है मैडम, चार पाँच दुर्घटना हो चुकी जब से गड्ढे हुए।
क्योंकि साइड रोड में कंकड़ ही कंकड़ हैं।
वो गड्ढे बंद तो सड़क की हालत ऐसी रहने वाली है, बारिश में फिर उखड़ जाना उसने।
बहुत दिक्कत आती है हमें इस सड़क में चलने में, हमें कहाँ पे हम स्लिप हो जाए, कहाँ पे ये दानों में हम रपट जाए, हमें कोई मालूम नहीं होता।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News 31 Uttarakhand और मैं हूं आपके साथ लता। एक तरफ सरकार के वादे, दूसरी तरफ जनता की उम्मीदें और तीसरी तरफ कितना विकास हुआ है वो News 31 आज आपको बताने जा रहा है। आज हम पहुंचे हैं जौलकांडे गांव में, जहां सड़क की हालत इतनी खस्ता हाल है कि ये पूरी जो सड़क है ये टू व्हीलर चलाने लायक नहीं हो रखी है। और यहाँ के ग्रामीणों से जब हमने बात की तो उन्होंने हमें बताया कि बीते पाँच साल पहले ये सड़क बनाई गई थी और इसमें तब डामरीकरण किया गया था, लेकिन महज पाँच साल बीत जाने के बाद सड़क में जिस तरीके से डामरीकरण उखड़ गया है तो ये संबंधित विभाग पर भी सवाल खड़े करता है। और हमारे साथ यहाँ के कुछ ग्रामीण मौजूद हैं, कुछ जनप्रतिनिधि मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे कि क्या उनकी समस्या है, इस खस्ता हाल सड़क से क्या परेशानियाँ उनको हो रही हैं। जी बताइए, सड़क की खस्ता हाल होने की वजह से क्या दिक्कतें आपको आ रही है?
मैडम, इसमें सब दिक्कत ही है। जो आदमी चल रहा है, गाड़ी में चल रहा है, पैदल चल रहा है, जगह जगह इसके गड्ढे बन चुके हैं, आदमी की ज़िंदगी की क्षति हो सकती है।
हम्म हम्म गड्ढे बने। हम्म
जबकि इस रोड के लिए कुछ समय पहले ग्रामीणों ने लोक निर्माण विभाग में आंदोलन भी किया था और उन्होंने ये आश्वासन दिया था कि हम इसको यथाशीघ्र इसकी इसकी इसमें डामरीकरण करवा करवा देंगे।
हम्म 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 हम्म
जब ये रोड शुरू नहीं हुई थी उससे पहले भी गांव वालों ने आंदोलन किया, तब ये रोड का काम शुरू हुआ।
गांव को ये सड़क जोड़ती है और कितने किलोमीटर की ये सड़क है?
ये ये बागेश्वर से जौलकांडे नौ किलोमीटर है और वहाँ से लेटी है ये तेरह किलोमीटर, वहाँ से शीशाखानी है ये तीन किलोमीटर। तो ये जो जब ये सड़क का निर्माण हुआ था, निर्माण होने से पहले भी गांव वालों ने आंदोलन किया। उसके बाद जब पाँच महीने पहले फिर गांव वालों ने लोक निर्माण विभाग में तीनों ग्राम सभा के आदमियों ने, जनप्रतिनिधियों ने वहाँ आंदोलन किया, नारे लगाए, नारेबाजी की।
हम्म
उसके बाद फिर ये अधिशासी अभियंता तो उस दिन वहाँ थे नहीं। और
और जो ये पाँच साल इस सड़क को महज बने हुए हुए हैं और इतनी जल्दी सड़क की हालत इतनी बुरी हो जाना, आप इसको किसकी गलती मानते हैं?
ये मैं मानता हूँ विभाग की गलती है। ये काम करने वाला गलती नहीं करता है। जो इसमें जे ए जो इनके अधिशासी अभियंता हैं, यहाँ से उत्तराखंड सरकार तक जो बैठे हुए हैं, ये गलती उनकी है। अगर मैडम हम अपना एक कमीज के लिए कपड़ा लेंगे ना और उसमें सिलाई ख़राब होगी तो उसमें गलती टेलर मास्टर की तो हो, हो, होगी। जब इन्होंने इसका भुगतान किया था तो उस समय जो एक जिम्मेदार व्यक्ति है, सब गलतियां इनकी हैं।
क्या इससे पहले भी कोई घटना हुई है इस सड़क में, सड़क के ख़राब होने की वजह से?
खराब होने की वजह से एक बार ये राम सिंह जी हमारे कैप्टन साहब उन, उनके पैर में चोट आई थी, वो ज़मीन पर गिर गए थे, वो पैर में चोट आई थी। उसके बाद कई समय तक उन्होंने वो अपना पैर का इलाज किया।
इनका कहना है कि रोड के खस्ताहाल होने की वजह से पहले भी कई सड़क दुर्घटनाएं इस सड़क पर हो चुकी हैं। यहाँ के क्षेत्र पंचायत सदस्य हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि क्या परेशानियां हो रही है इस सड़क की वजह से।
ये सड़क की वजह से बहुत परेशानियाँ हो रही, जैसे बीमार व्यक्ति हो गए और गर्भवती महिला हो गए, यहाँ ले जाने आने जाने में बहुत समस्या हो रही। और ये गड्ढों की हालत आप देख ही रहे हो।
और टू व्हीलर चलाने लायक क्या ये सड़क हो रही है?
टू व्हीलर तो दूर की बात है, फोर व्हीलर चलाने लायक ये रोड नहीं हो रखी है। और हम प्रशासन को ये एक बार ज्ञापन सौंप भी चुके हैं और वो डीएम साहब हो गए और J P M G S Y में दोनों को सौंप चुके हैं ज्ञापन। और उसके बाद फिर इसमें एक दो दिन काम भी चला, गड्ढे भर भरने का काम भी चला, उसके बाद फिर रोक दिया गया। हमें आश्वासन दिया गया कि दस दिनों के अंतर्गत इसमें पेच का काम शुरू कर देंगे, पर अभी तक
आपको क्या लगता है कि गड्ढे महज गड्ढे भर देने से ये सड़क की हालत ठीक हो जाएगी?
ना ना, वो गड्ढे भरने तो सड़क की हालत ऐसे ही रहने वाली है, बारिश में फिर उखड़ जाना उसने। अब इसमें हम चाहते हैं कि पूरे डामरीकरण किया जाए इसमें।
आ, क्या मांग आप करते हैं कि सड़क को कैसे ठीक किया जाए?
ये रोड को देख के तो ऐसा लगता है कि जैसे कि रोड में गड्ढे नहीं, गड्ढों में रोड चल रही है। और इसमें जो भी आगे को कार, कार्रवाई हो। और आज मेरे एक्शन साहब बात भी हुई, वो बोल रहे थे कि हमने ज्ञापन यहाँ देहरादून को सौंप दिया गया है और इसमें अभी तो बरसात के टाइम पर होने पर क्या पता सितंबर अक्टूबर तक काम हो सके इसमें ऐसा।
इनका कहना है कि आ, कई बार इस खस्ताहाल सड़क की वजह से आ, खस्ताहाल सड़क के बारे में संबंधित विभाग व प्रशासन को अवगत करा दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद इसके सुधारीकरण में कोई काम यहाँ पर नहीं हुआ है। हमारे साथ एक वाहन चालक हैं, आप अभी यहाँ से गाड़ी चलाकर जा रहे थे, टू व्हीलर आप चला रहे हैं, तो कितनी परेशानी आपको होती है सड़क में गाड़ी चलाने में?
मैम बहुत दिक्कत आती है हमें इस सड़क में चलने में, हमें कहाँ पे हम स्लिप हो जाए, कहाँ पे ये दानों में हम रपट जाए, हमें कोई मालूम नहीं होता है।
हम्म, हम्म,
हम अपने बीवी बच्चों को अपने साथ कहीं नहीं ले जा सकते क्योंकि रोड की हालत ऐसी है कि हम उनको अपने साथ बिठा के ले ही नहीं जा सकते।
हम्म। अच्छा, आपका कहने का मतलब ये है कि गाड़ी सिंगल में भी चलाने लायक ये रोड नहीं हो रही।
नहीं है, नहीं है।
अच्छा, आप क्या काम करते हैं?
मैं मैं मजदूरी करता हूँ ऐसी।
अच्छा, और नाम क्या है आपका?
मेरा सुरेश राम है।
अच्छा, यहाँ के लोकल निवासी हैं आप?
जी मैम, मैं यहीं का रहने वाला हूँ।
अच्छा, क्या आप क्या सोचते हैं कि इस सड़क की हालत खस्ताहाल होने की वजह से ग्रामीणों का जनजीवन कितना अस्त व्यस्त हुआ है?
बहुत ही अस्त व्यस्त हुआ मैम। ना तो कोई गर्भवती महिला को हम जल्दी से पहुंचा सकते हैं क्योंकि उसकी अवस्था ऐसी होती है कि उसको हम धीरे से ही ले जा सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये रोड ऐसी है कि हमने धीरे ले जा सकते, धीरे भी जितने भी धीरे ले जाओगे तो वो झटके खाएगी क्योंकि रोड की हालत ऐसी है, गड्ढे, रोड कम है गड्ढे ज़्यादा है और इसमें कोई नाले का निर्माण नहीं है, जो कि पानी नाले के तरफ तरफ से जाए।
हम्म, हम्म,
रोड में अगर पानी नहीं आएगा तो रोड खस्ता हाल नहीं होगी। मेन मुद्दा है रोड के किनारे जो नालियाँ है वो नालियाँ ध्वस्त है।
अच्छा, जो जनप्रतिनिधियों की तरफ से वादे किए जाते हैं वो कितने आपको साफ दिख रहे हैं इस सड़क में?
बिल्कुल नहीं मैम, ये एक परसेंट भी हमको ये नहीं लगता है कि ये कार्य पूर्ण तरीके से हुआ है। ये तो ऐसा हुआ है कि चलो काम चलाओ हमने कर दिया, इनको दिखा दिया गांव वालों की तुम्हारे घर में हम सड़क ले आए, लेकिन ये कोई वो नहीं होता है कि ये दिखाने से कि ये सड़क आ गई है। मैम उसकी पूरी तरीके से जांच करके पूरी तरीके से रिप्लाई करना चाहिए, उसको रिपेयरिंग करना चाहिए। इसकी नालियाँ मेन है नालियाँ, क्योंकि हमारे गाड़ घतेरे होते हैं, उनमें पानी आता है, पानी सारा रोड पे चलता है तो वो रोड टूट जाती है।
और इस सड़क की वजह से गाड़ी के मेंटेनेंस में कितनी दिक्कतें आती हैं?
मैम काफ़ी दिक्कतें आती है, कम से कम महीने में तीन चार हज़ार रुपया या दो महीने में तीन चार हज़ार रुपया हमारा गाड़ी का मेंटेनेंस आ जाता है।
अच्छा, इनका कहना है कि विभाग की वजह से सड़क निर्माण के दौरान लीपापोती की गई है, जिससे इतने कम समय में विभाग की ओर से बनाई गई इस सड़क की हालत इतनी ख़राब है। और यहाँ की ग्राम प्रधान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि महिलाओं को टू व्हीलर चलाने में या फिर इस सड़क में आवागमन करने में कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मैम
मैम महिलाओं को तो बहुत दिक्कत होती है यहाँ चलने में। खुद मैंने जब स्कूटी सीखी तो मुझे ही बहुत प्रॉब्लम हुई यहाँ पे, क्योंकि साइड रोड में कंकड़ ही कंकड़ हैं।
सड़क ख़राब होने की वजह से क्या क्या परेशानियाँ आपको होती हैं और ये ख़राब सड़क कितना समय आपका लेती है आवागमन करने में?
मैम सड़क जो ख़राब है उसमें हमारा समय जो है आधे घंटे हो लगता है यहाँ से आने में, लेकिन उसमें एक घंटा लग जाता है। और हमको प्रॉब्लम तो बहुत ही ज़्यादा होती है कंकड़ वाली सड़क में, और ना यहाँ टू व्हीलर चल सकता है और फोर व्हीलर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है।
इनका कहना है कि जो समय की बचत है वो नहीं हो पाती है खस्ता हाल सड़क की ओर से। हमारे साथ आ, कुछ और ग्रामीण यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि क्या उनकी परेशानी है इस सड़क की वजह से। जी सर बताइए, इस सड़क की वजह से क्या क्या परेशानियाँ आपको फेस करनी पड़ती हैं?
मैडम ऐसा है, मैं जो हूँ संघर्ष समिति का अध्यक्ष हूँ तीनों गांव का, रमेश जनोटी।
हम्म। जी।
तो हमने पिछले बार इसमें जब आंदोलन किया था, वही हमारे आंदोलन की बदौलत से आज रोड है।
हम्म। अच्छा।
तो उसके बाद बीच में हम फिर गए थे कि हमारे बना दी मैडम, क्वालिटी इसका मैडम यह है, ये रोड के बारे में हमने संघर्ष किया बीच में एक महीना पहले कि इसमें डामरीकरण किया जाए और रोड जो है बहुत ख़राब हो रही है, तो छोटे वाहन चलाने में बड़ी समस्या आ रही है।
हम्म। रोड तो बना दी, लेकिन इसकी क्वालिटी को लेकर क्या कहना है? हम्म।
तो आंदोलन करने के बावजूद भी इसमें कोई कार्रवाई नहीं है। और दूसरा अभी ये लेटी के लिए जो रोड जा रही है अभी इसमें खाली सोलिंग हुआ है और इसमें अभी कोई कार्य नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
और दूसरा जो लेटी से जो शीशाखानी रोड जाती है मैडम, वो रोड तो बिल्कुल एकदम बहुत ख़राब है। उसमें बड़े बड़े पत्थर हैं जो कि बीच में बारिश हुई थी, बारिश
कितने गांवों को और कितनी ग्राम सभाओं को ये सड़क जोड़ती है?
ये सड़क जो होती है मैडम, यहाँ से लेके छनापानी, लेटी, जौलकांडे, बोरगांव, अमशरकोट और ये आपका ये आपका गांव कौन सा हुआ है? जौलकांडे। जौलकांडे, ये छः सात गाँव को जोड़ती है मैडम। तो मतलब हमने कितनी बार अवगत करा दिया है कि मतलब रोड को डामरीकरण किया जाए, गड्ढे हो गए जिससे छोटी छोटी गाड़ियाँ बार बार गिर रही हैं, कितने एक्सीडेंट हो गए हैं, बहुत दुर्घटना हो चुकी हैं। अभी
कितनी दुर्घटनाएं लगभग इस सड़क में अभी हुई है?
इस सड़क में दुर्घटना है मैडम, चार पांच दुर्घटना हो चुकी जब से गड्ढे हुए। और शीशाखानी की जो रोड है उसमें जो है डोली में पेशेंट को ले जाना पड़ता है। परसों एक डिलीवरी केस हुआ था, उसमें हमको यहाँ जौलकांडे पहुँचाने वाली रोड में हमारी रोड तो एकदम ख़राब हो चुकी है, कच्ची रोड है और बड़े बड़े पत्थर हैं जिसे डोली में यहाँ तक पहुँचाया हमने।
अच्छा, डिलीवरी केस जब आया था तो उस दौरान महिला को अस्पताल तक ले जाने में कितनी दिक्कतें आपको हुई थी?
काफ़ी दिक्कत हुई मैडम, जिसमें यहाँ से पैदल डोली में लाए हैं, वहाँ से यहाँ पर ये रोड में, यहाँ से फिर उसके बाद गाड़ी की, तो काफ़ी समस्याओं का जो है हमको भुगतना पड़ा। विभाग को कितने बार अवगत करा दिया, शासन प्रशासन को बहुत अवगत करा दिया, लेकिन कोई नहीं सुन रहा है।
क्या कहना चाहेंगे प्रशासन और विभाग को इस खराब रोड के संबंध में?
मैडम हम ये ये कहते हैं कि शीघ्र से इसमें जो रोड में, ये रोड में डामरीकरण हो जौलकांडे वाले में, और इसमें सोलिंग और शीशाखाने वाली रोड में जो बड़े बड़े पत्थर हैं, जो बारिश से जो बड़े पत्थर आ गए हैं, रोड एकदम गड्ढा हो गया है, उसको सही किया जाए, हमारी ये मांग है। अगर इसमें अगर शीघ्र से नहीं होगा तो इसके लिए हम सब चार पांच गांव की जो संघर्ष समिति हमारी संयुक्त संघर्ष समिति, मैं उसका अध्यक्ष रमेश जनौटी हूँ। मैं अब इसके बाद फिर हमें इसको संघर्ष करने के लिए फिर मजबूर होना पड़ेगा।
इनका कहना है कि यदि विभाग की ओर से इस पर कार्रवाई नहीं की जाती है तो आगे ये इस सड़क के लिए संघर्ष करेंगे और आंदोलन रत रहेंगे। लेकिन एक ये बड़ा सवाल है कि महज पाँच साल में इस सड़क की हालत खस्ताहाल है और ग्रामीण इस सड़क से परेशान हैं। वहीं हम आपको बता दें कि सड़क की खराब होने की वजह से ग्रामीणों का कहना है कि उन्हें आवागमन में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। जहां उन्हें आधा घंटा घर पहुंचने में लगता है तो वहीं उन्हें एक घंटे का समय इस सड़क पर देना पड़ता है। वहीं उनकी गाड़ियां सड़क खराब होने की वजह से हर महीने मेंटेनेंस मांगने लगती हैं। वहीं ऐसी खबरों के लिए आप बने रहिए News 31 Uttarakhand के साथ। कैमरामैन नवीन के साथ मैं लता।
उत्तराखंड से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।